देश में दो ही सूर्य मंदिर हैं और पहला कोणार्क, दूसरा महोबा में। महोबा जिले के रहेलिया गांव में सूर्य मंदिर बना है और बताया जाता है कि सूर्य की सुबह की पहली किरण इन्हीं सूर्य मंदिर पर पड़ती है। कोणार्क के सूर्य मंदिर की सैलानियों की संख्या 25 लाख के लगभग है, लेकिन वही बात महोबा के सूर्य मंदिर की की जाए तो यहाँ पर सैलानियों की संख्या ना के बराबर है, क्योंकि यहाँ का सूर्य मंदिर धीरे धीरे खंडहर में तब्दील होता जा रहा है। शासन प्रशासन मंदिर की तरफ से कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है, इसीलिए महोबा का सूर्य मंदिर अपनी सुंदरता का अस्तित्व खोता जा रहा है। लेकिन सरकार यदि इस मंदिर के सुंदरीकरण के बारे में सोचे तो महोबा में भी सैलानियों की संख्या बढ़ सकती है। अब देखने वाली बात होगी कि कोणार्क के सूर्य मंदिर की तरह महोबा का सूर्य मंदिर भी बन पाएगा, यह तो वक्त ही बताएगा।
इससे नहीं आने चाहते हैं साहब कि जो पूरा बिखरा पड़ा है, गिरे कोई जगह नहीं है, लाइट की सुविधा हो जाए। यहाँ सांप वगैरह भी रात में दिन डूबे से निकलते हैं और बहुत दिक्कत है यहाँ पर। वही गर्भगृह है, वो सूर्य निकलेगा, पहली किरण अंदर जाती है। पहले सूर्य भगवान की मूर्ति रही, उसको सूर्य भगवान की मूर्ति बहुत पहले ले गए लोग बाग। और इसको थोड़ी पुरातत्व विभाग ने जब भी ध्यान दिया था, थोड़ी पीछे बनवा दिया है। अब इसके बाद में इसका निर्माण चल रहा है, नाप तौल हो चुकी है परसों के दिन। अब डीएम साहब हैं, वे लाइट वाइट लगवा रहे, बहुत बढ़िया काम की बता रहे हैं।
देखिए, अपना सूर्य मंदिर यहाँ के सबसे इम्पोर्टेंट हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स में है पूरे बुंदेलखंड एरिया के। और इसके विकास के लिए हम लोगों ने दो तीन चीज़ें प्लान की हैं। एक तो सबसे पहली दिक्कत वहाँ पे अप्रोच रोड की है। जो अप्रोच रोड है वो जाने का रास्ता बहुत ही लंबा है और संकरा है। तो जो नया बाईपास बन रहा है हम लोगों का, वो उस मंदिर के पास से होते हुए जाएगा, जिससे लोगों को छतरपुर रोड से आने जाने में बहुत आसानी हो जाएगी, इवन कुलपहाड़ रोड से भी। दूसरा, उस पूरे कैंपस को सुरक्षित करने के लिए उसमें बाउंड्री वॉल और अन्य प्रकार के विकासों के लिए भी आवश्यकता है। तो वहाँ पे बाउंड्री वॉल का जो प्रोजेक्ट है वो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के माध्यम से जिला प्रशासन द्वारा जो है वो शुरू किया गया है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंत। आप हमें इंस्टा, Twitter और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारी आईडी है at the rate JMDNewsFlash.